बिहार का स्यासत अभी पूरे अपने माहौल में है इप्तार पार्टी को लेकर के जो बिबाद अभी चल रहा है वो अभी थमने का नाम नहीं ले रहा है इप्तार पार्टी को लेकर NDA की सहयोगी दलुपे नेताव पर निसाना साधना केंद्रिये मंत्री गिरीराज सीह को भारी पर गया है गिरी मंत्री अमीत साह ने गिरीराज सीह को उनके ब्यान के लिए फटकार लगाई है उन्होंने गिराज सीह को कड़ी चेतावनी देते हुए कहा है कि भविसे में ऐसे ब्यान या ट्वीट न करे अमीत साह ने अन्डिये के सहयोगी दलो पर ब्यान पर नराजगी जताई और साप सब्दों में कहा कि अगर इस तरह की गलती फिर दोहराई गई तो कड़ी कड़वाई होगी भाजपा नेता गिराज सीह के द्वारा इपतारी दावत को लेकर दिये गए ब्यान के बाद बिहार की सियासत गर्मा गई है गिराज सीह के दावत इपतार को लेकर दिये गए ब्यान पर उनकी ही पाटी के साथ ही अपत्ती जाहिर कर रहे है वहीं कुछ बचाव भी कर रहे हैं बिहार के उपमुख मंत्री सुसील कुमार मोदी गिराज सीह के सवाल पर कहा मुझे नहीं मालूम कि गिराज सीह ने क्या ट्वीट किया है लेकिन मुझे गर्व है कि मैं हिंदू हूँ और अपने अवास पर इफ्तार भी करता हूँ खोली भी मनाता हूँ और फला हार भी करता हूँ और जो लोग कटाक्ष कर रहे हैं वे लोग तो होली मिलन भी नहीं करते हैं अगर बात करें तो गिरीराज सीह को तंग दिल वाला हिंदू जद्यू के नेता बता रहे है जद्यू पाटी के परधान महासचीव केसी त्यागी ने गिरीराज सीह को जबाब देते हुए बोला कि चुनाओ अब समाप्थ हो गया है और वे अपने पसुपालन विभाग पर ध्यान बनाए न कि अलग अलग चीजों को मुद्दों को उचाले गिरीराज सीह के सेयर किये हुए चार तस्बीर पर केसी त्यागी ने आगे बताया कि मैं उन्हें पाचवी तस्बीर भेज रहा हूँ जिसमें परधान मंत्री नरेंद्र मोदी आबू धाबी में सबसे बड़ी मिस्दित में वहां के सेख जाहीद और इमाम के साथ भूमते और बात करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं पीम मोदी ने सबका विश्वास जीतने का संकल्प किया है और अबू धाबी की ये तस्बीर उसकी प्रतीक है जो की उन्होंने दिखाया तो गिरी राज से अभी पूरी तरह से घीर गए हैं और अपनी पाटी और विपक्ष और एंडिये के नेता भी होंको घेरने की पूरी कोसिस कर रहे हैं चाहें वो जद्दिव हो जद्दिव के बहुत सारे नेता अपने अपने ब्यान दिये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवार